खेलो स्टूडेंट्स वेल्कम एक ट्यूम आए यूटूब चैनल नौलेज का खेडा सो स्टूडेंट्स आज मैं बात करने वाला हूँ चैप्टर मजश सेकेंड की ठीक है जैसे कि हमने चैप्टर मजश सेकेंड पहले रीड कर लिया था लेकिन मैंने आपको कुछ प्रोराम करवाई थे और कुछ प्रोराम मैंने नहीं करवाई थे तो आज हम बागी प्रोराम की बात करने वाले हैं ठीक है जब मैंने आपको चैप्टर मजश सेकेंड करवाई था तो मैंने आपको बोला था कि जितने मैंने प्रोग्राम्स करवाए थे, आप उसको अच्छे से समझ लेना, क्योंकि हम जो आगे वाले प्रोग्राम्स करेंगे, वो आपको तब ही समझ आएंगे, जब आप उन प्रोग्राम्स को अच्छे से समझ लोगे, ठीक है, तो जो मैंने आपको पहले प्रोग्राम् Fiboniki Series, तो आप कोगे कि Sir Fiboniki Series पहले आपने करवा दिया, आज फिर से क्यों, क्योंकि हमने जो पहले Fiboniki Series की थी, वो हमने Without Recursion की थी, आज मैं बात करने वाला हूँ, Recursion के साथ, ठीक है, मुझे रखता है कि आपका ये program exam में आ सकता है, ठीक है, तो इसलिए मैं चाता हूँ कि आपको मैं वो program भी करवा दूँ, ठीक है, तो program को start करने से पहले, आप यहाँ पे एक browser देख रहे हो, ठीक है, जिसके अंदर मैंने C compiler को open किया हुए, तो जो भी students मेरी video देख रहे हैं, मैं उन students को कहना चाता हूँ कि जिनके पास C language का software नहीं है, और वो C language के programs को करना चाते हैं, तो आप इस link पर जाके, आप इस interface को open कर सकते हो, ये भी एक तरह का क्या है, ये एक तरह का C compiler है, जो आपके C program को यहां पर execute करेगा, ठीक है, या फिर अपने C program को इस window पर run करवा सकते हो, ठीक है, तो इस compiler को मैं भी first time use करने वाला हूँ, मैं भी देखना चाता हूँ कि ये compiler कैसे काम करता है ठीक है, काम तो वैसी करेगा, बट इसका interface क्या रहेगा, तो आज मैं वो चीज चेक करना चाता हूँ, ठीक है, तो ओके students, तो अपने पास एक notebook और pen रख लिजिए, ताकि जो मैं programs करवा रहा हूँ, आप उसको note कर सके, ठीक है, पहले आप इसको अच्छे समझ लेना, उसके बाद लिखता हूँ, comment, program of linear search, ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पर comment लिखती है, program of linear search, ठीक है, तो यहाँ मैं header file लगाता हूँ, hash include studio.h, तो आप कोई बात और बदाना चाहता हूँ, कि सिरफ हम यहाँ पर एक ही header file को यूज कर सकते हैं, जो second header file है, corner attach वाली, यह compiler उस header file को support नहीं करता है, ठीक है, तो हम सिरफ यहाँ पर एक ही header file का use करेंगी, ठीक है, so next यहाँ मैं यूज करता हूँ, void main and block shoe, तो हमारी जो भी main programming होगी, वो अभी यहाँ पर शूरू हने बताया था, मैं आपको फिर से short में बता देता हूँ, कि linear search एक ऐसी search algorithm है, जिसको आप use करके, किसी array की element को search कर सकते हो, ठीक है, किसी array की element की index value या फिर location को search कर सकते हो, लेकिन जो linear search है, वो जो भी element की index value, या फिर सकी location को search करेगा, वो sequential तरीके से करेगा, यानि कि one by one check करेगा, ठीक है, तो क्या करता है, कि जो हम यहाँ पर element देंगे, वो element बाकि सभी array से compare करेगा, अगर उसको कोई element मिल जाएगा, तो वो क्या करेगा, उसकी index value को return करेगा, ठीक है, अगर array के अंदर हमें वो element मिलता ही नहीं है, तो वो return करेगा minus one, ठीक है, यह चीज़ आपको याद रखनी है, ओके, तो अभी हमें करना क्या है, अभी हमें यहाँ पर variables को declare करने है, ठीक है, तो यहाँ मैं first variable लेता हूँ, integer type का, जो है array variable, इसका मैं size लेता हूँ, max 100, ठीक है, अब मैंने यहाँ पर size 100 लिया है, इसका means यह नहीं कि मुझे यहाँ यहाँ पर 100 elements को enter करना ही पड़ेगा, 100 मेरा maximum size है, मैं इससे कम भी elements को store कर सकता हूँ, ठीक है, जैसे माम लोग कि अभी मेरे पास array variable एह है, इसके अंदर हम 100 elements को store कर सकते हैं, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कि एक variable और लेता हूँ, n नाम से, and यहाँ पर क्या कम करेगा, एन यहाँ पर यह काम करेगा, कि हम 100 मेरे से जितना size यूज़ करना चाते हैं, वो size में, and के अंदर store कर दूँगा, ठीक है, यह काम कैसे करेगा, वो आपको देरे-देरे समझ आ जाएगा, ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पर दो variable declared किया है, एक है array variable, एक है size variable, जो है end नाम से, कोमा, तो अब होना क्या है कि यहाँ पर कि, ऐसो तो है निकी हम एक time के अंदर सारे element को store कर सकते हैं, ठीक है, जब भी बात multiple की हो, हम यहाँ पर loop चलाते ही चलाते हैं, ठीक है, तो हमें यहाँ पर एक से ज़्यादा value को store करना है, तो एक से ज़्यादा value को store करने के लिए, हम यहाँ पर loop चलाएंगे, तो यहाँ पर एक लेता हूँ loop variable, जो है i नाम से, ठीक है, So last variable, last variable क्यों बोला क्योंकि अब करना क्या है हमारा array का काम तो हो गया अब करना क्या है कि array के अंदर से हमें एक element की index value या फिर उसकी location को search करना है ठीक है तो हमें जिस element की index value या location को search करना है तो हमें उस element को कही न कही store तो करना पड़ेगा ठीक है तो उसको store करता हूँ एक search नाम के variable में ठीक है तो मैंने यहाँ पे एक search variable लिया ओके clear अब क्या करते हैं कि अब मेरा array का size 100 है लेकि मुझे 100 में से सिरफ 10 size ही use करना है ठीक है तो यहाँ में लिखता हूँ message printf enter number of elements you want to store in array मैंने यह message अपने तरफ से लिखा है आप चाहें यहाँ पे कुछ भी message लिख सकते हैं ठीक है यह मैंने अपने तरीके से लिखा है कि आप जितने elements को array के अंदर store करना चाहते हो आप वो number यहाँ पे डाल देजिए ठीक है तो जैसी user इसको पढ़ेगा अब जो element को insert करेगा यानि कि जो input देगा वो value काहाँ store हने चीए तो वो store हने चीए एक n नम के variable में तो मैंने यहाँ लिख दिया m% n ओके clear इसके बाद क्या करना है अब जितना मैंने size लिए है वो size काहाँ store हुआ है अब करना क्या है कि अब मुझे जितना size लिए है उतने elements को store करना है तो यहाँ मैं फिर से वैसे लिखूँगा print type enter elements in array ठीक है अब उसको message देगा कि आपके जो भी elements है आप उसको array में डाल सकते है ठीक है तो array के element multiple है तो यहाँ आप लूप चलाँगा for i equal to क्योंकि जो loop variable आप वो मेरा i नाम से है और जो array के first element की index वल स्टार्ट होगी वो होगी 0 से ठीक है तो इसलिए मैं आप लिए 0 लिया है तो i less than ठीक है i की value स्टार्ट होगी 0 से तो i loop कब तक चले जब तक वो छोटा हो n से ठीक है जैसे n के equal हो वो loop वहाँ पर terminate हो जाए ठीक है यह process क्या है यह आपको बताया हुआ है ओके so next यहां लिखता हूँ मैं i++ क्योंकि i के value start 0 से होगी और जो भी n का size होगा वहाँ तक loop चलेगा तो 0 से लेकर जो उसका size है वहाँ तक चले तो उनके बीच में क्या हो इंक्रिमेंट हो तो इसलिए यहां लिखा मैंने i++ block शुरू then यहां पर अब हमें value को input करवाना है उसके लिए हम यह उसकर करूँगा scanf %d and m% array element क्या है ए तो array के अंदर elements को डालेगा i variable ठीक है जो की loop variable है तो यह मेरा काम हो गया value को input करवानेगा ओके तो अब मुझे क्या करना है अब मुझे फिर से मैसे लिखना है printf enter your element you want to search तो यह मेरा एक मैसे लिख है कि आप जिस element की index value या फिर इसकी position सर्च करना चाहते हो तो आप उस element को एक variable में store करवालो ठीक है तो मैं यहाँ पर store करवाने बाला हूँ search variable के अंदर तो यहाँ लिखता हूँ scanf %d m% search ठीक है I hope आपको यहाँ तक समझ आ गया मैंने किया क्या है मैंने यहाँ पर 4 variable डिक्लियर गी है array variable, size variable, loop variable और search variable array का size 100 है लेकि मुझे 100 में से 10 use करने तो उसके लिए मैंने n variable लिया था तो यहाँ मैंने message print किया है जो message user पड़ेगा वो जितना यहाँ पर size देगा वो value store हो जाएगी end के अंदर ठीक है जितना मैंने size लिया है उतने मुझे element को store करना है तो उसका काम मैंने यहाँ तक की है ठीक है जो भी elements डालेगा वो सब यहाँ पर store होते रहेंगे ठीक है अब जितने भी elements डालेगा अगर मुझे उन में से किसी element की value सर्च करनी है ठीक है कौनसी value index वाली सर्च करनी है तो उसके लिए मैंने एक variable index को सर्च करने ठीक है तो सर्च करने का process चलाते है तो अब जो सर्च करेगा वो पूरे array में से करेगा यानि कि जो linear सर्च होगा वो बार बार यहाँ पर क्या होगा execute होगा यानि कि बार बार यहाँ पर loop के अंदर चलता रहेगा ठीक है अब करना क्या है मुझे कंडिशन देनी कंडिशन देने के लिए हम यूज करते हैं इफ का इफ अब देन ब्रैकेट स्टार्ट तो यहां पर क्या लिखता हूं कंडिशन यहने की ए आई यहने की जो एरे वेरिबल है उसके जो भी इंडेक्स वाल यहां पर आती रहेगी वह अगर वह एक्वल है किसके सर्च एलिमेंट के ठीक है तो क्या हो यहां पर एक मैसेज प्रिंट कर से प्रिंट एफ यूर एलिमेंट इस प्रेजेंट एट लोकेशन ठीक है और यहां लिखता हूं मैं परसेंट डी क्योंकि हम मुझे इंडिजर वैल्यू को प्रिंट करने देखो हुआ क्या है अब यहां पर मैंने क्या किया है एक कंडिशन दिया है कि जो एरे के ठीक है जो एरे के जितने भी एलिमेंट्स है उनकी इंडेक्सली यहां पर आती रहे और जो इंडेक्सली पर वैल्यू है वो वैल्यू यहां पर आ जाएगी वो वैल्यू इससे कंप ठीक है, लोकेशन बोला है, तो लोकेशन किसके अंदर स्टोर अबनी है, आई के अंदर है, ठीक है, ऐसे जो लोकेशन होती है, वो इंडेक्स फिल्यू से एक ज्यादा होती है, तो यह लिखोंगा मैं आई प्लस वन, ठीक है, अगर आपको सिर्फ उसकी इंडेक्स फिल्यू पदा करनी है, तो आप से लिखोगे i, अगर location पदा करनी है, तो आप लिखोगे i plus 1, ठीक है, जैसे इसको location मिले, वो loop को क्या कर दे, break कर दे, ओके, चलो, इतना ही program करते हैं, बाकी जितना main था concept इसके अदर, वो मैं आपको यहां बता दिया, आप मैं क्या करता हूँ, इसको म number of elements you want to store in array, तो यहां में 10 elements को store करना चाहता हूँ, ठीक है, अब मैं को बोल रहा है कि, जो, जितना भी आप elements store करना चाहते हूँ, array के अंदर, आप उसको यहां पर enter कीजिए, तो यहां में enter करता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 8, 9, 10, 10, तो यहां मेंने क्या किया है, कि 10 elements को store कर लिए, तो यहां में notice कर बार हूँ, कि यह compiler फ़ड़ा slow है, मेभी net problem हूँ, ठीक है, तो यह बहुत time ले रहा है, तो हम इसको C compiler पर करके देखते हैं, तो के स्टूडेंट्स, यहां मेंने वस प्रोड़ांग को पूरा completely लिख लिए, तो अब हमें करना है कि इसको run करवा के देखना है, तो यहां में इसको करवाता हूँ रहें, तो यहां पूछ रहा है कि enter number of elements, तो यहां में size दता हूँ 10, ओके, तो यहां जितना मेंने size दी है, उतने ही element को यहां में store करता हूँ, ठीक है, तो हमें unordered way में लिखता हूँ, तो 45, 47, 62, 78, 95, 46, 12, 1 and 15 and last में 69, तो यहां में 10 element को यहां पर store कर लिए है, अब मुझे करना है कि, अब मुझे इस element के अंदर किसी एक की position सर्च करनी है, या फिर उसकी location को सर्च करना है, तो यहां में enter करता हूँ 12, तो हम यहां पर देखते है कि वो क्या return करता है, तो यहां return करता है 7, यानि कि जो, जो मेरे 12 element है, वो array के अंदर 7th position पर यहां, ठीक ह बिलकु राइट है, तो यहां पर linear search का process पुरा complete हो गया है, उसने क्या किया, कि one by one search करके, तो इसने array के element की index value को search करके, उसकी index value को return कर दिये, ठीक है, तो यह process पुरा linear search का, तो यहां में next बात करने वाला हूँ binary search की, तो binary search काम कैसे करता है, तो हमें करना क्या जिरफ, तो उसको मैं पहले पूरे erase कर लेता हूँ, ताकि आपको थोड़ा समझना easy हो जाए, तो बाइनी सर्च है, वो थोड़ा typical programming है, ठीक है, ठीक है, लेकिन इस program को देखके आपको गभराना नहीं है, आप process कर रहो के तो आप सीख जाओ, तो यहां में क्या करता हूँ, कुछ, चाट बता देता हूँ, कि जो binary search है, यहां पर जो element को search करेगा, वो mid value से करेगा, ठीक है, तो हमें यहां पर mid value निकालनी है, तो mid value निकालने के लिए, यहां में एक mid नाम का variable होंगा, ठीक है, देन इसके बाद, आप जो mid value निकलती है, वो first value और last value दोनों से मिलके निकलती है यानि कि जब हम first और last को plus करेंगे, और divide करेंगे 2 से, तब जाके मेरी mid value आएगी, तो first और last को plus करना है, तो मेरे पास first variable भी होना चीए, and last variable भी होना चीए, तो मैं यहां पर total 7 variable डिकलेर की है, ठीक है, तो 4 का concept आपको पता है, बस आपको आगे होर याद रखना है, कि जो binary search होगा, वो mid value से काम करता है, तो इसके लिए mid variable, तो mid value जो निकलती है, वो first और last के addition से निकलती है, ठीक है, जब addition को two से divide करेंगे, तब जाके mid value आएगी, तो हमारे पास एक first variable भी होना चीए, और एक last variable भी होना चीए, ठीक है, तो यहां मैं फिर मैं ऐसे लिखता हूँ, printf, enter number of elements you want to store, ठीक है तो आप यहां पे कितने elements को store करवना चाहते हो, वो value यहां मैं लिखता हूँ, scanf के अंदर, percent d, m%, end, ओके, यहां मैंने वो इस सेम काम किया है, अब मुझे करना क्या है, जितना size लिए है, उतने elements मुझे array के अंदर store करने, यहां मैं ऐसे लिखूंगा, printf, enter elements in array ओके, तो अब यहां मैं चलाता हूँ, loop 4, i equal to 0, i less than n, i plus plus, and block 0, scanf, percent d, m%, array variable a, and index value variable i, and block 1, ठीक है, तो यहां मैं रकाम input का भी हो गया, printf, enter your element, you want to search, scanf okay, तो यहां पर सिरफ वही काम हुआ है, जो हमने last time linear search में किया था, ठीक है, अभी मैंने binary search का कोई भी concept शुरू नहीं किया है, इसके बाद हम शुरू करने वाले हैं binary search के concept को, तो हमें अब करवाना के है कि binary search करवानी है, तो आपको बताया कि उसके लिए mid value होने चीए, ठीक है, mid value आ जाएगी, लेकिन कैसे आएगी, जब मैं first और last को plus करोगा, तो plus करने के लिए value भी होने चीए, तो यहां में लिखता हूँ, first equal to, तो array की जो भी first index value होगी, वो क्या ह होगी, 0 ही होगी, और जो last index value होती है, वो क्या होती है, n-1, तो यहां मेरा n variable लिए होगा, कि जो आप size दोगे, उसका कम तक क्या होगी, index value चलेगी, ठीक है, तो जो n है, वो n यहां लिखूँगा, वो minus 1 कर दूँगा, ओके, अब निकालता हूँ, मैं mid value, तो mid value निकलती है, mid equal, first minus, last and divide by 2, यहां में निकल चुकी है, mid value, ठीक है, अब मैंने आपको तीन चीज बताये थी, binary search के अंदर, ठीक है, क्या, हो सकते है कि हम, जो mid value निकाल रहे है, हम जो mid value निकाल रहे है, उससे हमारा element बढ़ा, अगर element बढ़ा होगा, तो क्या होगा, जो left-hand side वाली, जितन इसने भी series होगी, वो सारी हट जाएगी, क्योंकि element बढ़ा है, यानि इससे पहले हमें element नहीं मिलेगा, इससे क्या होगा, कि जो first value है, वो cancel होगी, ठीक है, अगर, हमने जो mid value निकाल ली है, उससे हमारा search element छोटा है, यानि कि छोटा है, इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, कि हमारी जो last value होगी, वो वहाँ से खतम हो जाएगी, उसके बात क्या करेंगे, हम last value को फिर से निकालेंगे, ठीक है, या तो search element छोटा होगा, या फिर बढ़ा होगा, या फिर equal होगा, अगर equal हो जाएगा, तो इससे हमारा काम हो जाएगा, क्योंकि हम जो भी element की index value सर्च कर चाहते हैं, वो equal होने पर हमें return कर देगा, ठीक है, अगर element होगा ही नहीं, यानि कि जो हम element सर्च करना चाहते हैं, वो इसके अंदर है ही नहीं, तो वो क्या return करेगा, minus 1 return करेगा, ठीक है, तो हमारा process शुरू करते हैं, तो यहां मैं loop चलाने वाला हूँ while, क्योंकि मुझे न जब तक यह मेरी condition true हो, तब तो मेरा क्या हो, loop चले, and block true, ओके, तो मेरी loop चलाने का process बता दिया, कि जब तो मेरी first value छोटी होगी last से, या equal होगी, तब तो loop चले, अगर first value बड़ी हो जाती है last से, तो impossible नहीं है, तो कि first value मैं से छोटी रहती है last से, इस से ज़्यादा बड़ होई नहीं सकती, ठीक है, अब मेरी first condition यह है कि, अगर, तो मेरी first condition यह है कि, if, a, mid, अब यहाँ मेरा count कौन समालेगा, mid ही समालेगा, अगर जो mid के अंदर value है, जो भी index value है, उससे element बड़ा है, तो हमें लिखता हूँ, search, यह condition क्या कर रही है, यहाँ पे condition बता रही है, कि जो भी, mid के अंदर value होगी, वो index value से जब कोई value निकलेगी, अगर वो value क्या होगी, छोटी होगी, कि से, search से, तो क्या होगा, कि हमार जो first value होगी, वो cancel हो जाएगी, तो मुझे हाँ पे निकाले पड़ेगी, first value, तो first equal to, mid plus one, तो इससे में निकल के आ जाएगी, नहीं, first value, ठीक ठीक है, तो आपको पाता है कि binary search के अंदर तीन चीज होती है, less than, equal to, या फिक greater than, तो अभी मैंने जो condition लगाई है, वो मैंने कमवल लगाई है, कि अगर element सारे छोटे निकल जाए, search से, तो it means क्या होगा, कि मेरी first value cancel हो जाएगी, ठीक है, ये concert आपको मैंने chapter में second में पढ़ जाए, तो मेरी पहले condition ये होगी कि अगर search element से element छोटे है, तो मेरी क्या होगी, first value cancel होगी, तो वहाँ से वो नहीं निकाल लेगा, else if, अब क्या होता है कि जो mid value निकल के आई है, ठीक है, जो भी index वो निकल के आई है, वो array के अंदर equal हो जाती है, उस search element के, तो इससे क्या होता है, your element present at location is %d, and यहाँ प्रिंट करें, वो mid plus 1, क्योंकि index value है किसके बास, mid के पास है, जब इसको 1 से plus करोगे, तो भी निकल के आई हैगी location, and block, बंद, ठीक है, first condition होगी, कम वाली, equal, equal वाली भी होगी, अब बसती है, last condition, तो यहाँ लिखूंगा, else block शिरू, यहाँ क्या हो, हमारी जो end value है, यानि कि जो भी हमारी last value है, वो cancel होजएगी, अब उसको नहीं निकल नहीं है, तो यहाँ में लिखूंगा, last equal to, कैसे निकल कहाँगी, mid minus, minus 1, क्योंकि ज क्योंकि last से बढ़के कुछ है नहीं, इसलिए यहाँ पर minus 1 करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ में काम हो करता हूँ, कि जब भी इसको element मिल जाए, तो यहाँ पर इस loop को क्या कर दे, वो break कर दे, ठीक है, फिसका कि यह loop चलाने का मतलब भी नहीं है, ओके, यह काम हो गया, ठी यहाँ भी लिखना है, mid equal to, first plus last divided by 2, यह काम में निक्यों की है, क्योंकि जब loop चलेगा, तो उसके बाद, first की value वो होगी, जो हमने यहाँ दी हुई है, last की value भी वो होगी, जो हमने यहाँ पर दी हुई है, ठीक है, उसे निकल की क्याती है, mid value निकल क्याती है, जब में पर process करेगा, तो वो इसी mid value से process करेगा, जो उसको first time दी हुई है, ठीक है, लेकिन जब second time वो चलेगा, वो फिर से यहीं से चलेगा, loop के अंदर से, लेकिन loop के अंदर हम देखेंगे कि, जो mid की value है, वो तो वही रहेगी, mid की value, यानि कि यहाँ पर mid value change नहीं हुई है, तो हमे कि लूप का जो block होगा, वो भी increment, decrement मांगता है, तो यहाँ मेने वो ही काम किये, ठीक है, तो आप यह समझ लोग कि यहाँ तक जो काम है, यह सिरफ element search करने का काम है, लेकिन जो search करेगा, वो mid value से ही करेगा, यहाँ पर इसको mid value दी हुई है, वो उपर की value से निकाल की दी हु बाहर क्या करना है, कि मुझे यहाँ पर एक फिर से mid value निकालनी है, तो मैंने यहाँ पर बस वो ही mid value को निकाला है, ताकि जब loop चले फिर से, तो यहाँ पर जो mid value हो, वो नहीं mid value हो, पुरानी वाली mid value ना हो, ठीक है, I hope आपको समझ आ गया होगा, तो यहाँ वैसे मेरे program complete ह हो चुक है, अगर आप आगे add करना चाहो, तो यह भी add कर सकते हो, कि अगर element नहीं मिलता है, तो वो return करेगा minus 1, ठीक है, वापकी मर्ज दी है, लिकिन जितना main concept है इसका, वो मैंने आ पर लिख दिया है, तो मुझे करना क्या है, अम इसको करता हूँ run, okay, so अगर है हमें size ले इसका, ठीक है, तो आपको तो last program है, हम इसको करना चाहिए, वो उस last वाली compiler के अंदर, because यहाँ पर recursion कई बास अबोट नहीं करता है, ठीक है, तो चलिए हम उस window पर चलते हैं, okay, तो यहाँ पर अभी तक यह execute नहीं हुआ है, तो इसको हम करते हैं, इरेस, okay, so recursion क्या होता है वहले हम इसको यह देख लेते हैं, what is recursion, ठीक है, तो हम recursion का program शुरू करने वाले हैं, तो recursion का program शुरू करने से पहले हम जान लेते हैं, कि recursion क्या होता है, so recursion एक ऐसा function होता है, जो खुद को call करता है, यानि कि when a function call itself, it is known as recursion, आपने देखा होगा कि जब आप कोई भी function मन आते हो, तो उस function को हमेशा main function ही call करता है, ठीक है, वो तो होते हमारे normal functions, लेकिन ऐसा function जो खुद को call करे, खुद को call कैसे करेगा, वो मैं आपको बता दूँआ, ऐसा function जो खुद को call करे, उसको बोलते है recursive function, या फिर recursion, मैं आपको इसका syntax दिखा जाता हूँ, so here recursive function, क्यो तो यह हमारे normal function call होता है, ठीक है, लेकिन जब function खुद को call करता है, उसको हम बोलते है recursive function, ठीक है, या फिर recursive function, तो आप इस syntax को note कर सकते हैं, लेकिन हम main बात करने वाले है program की, ठीक है, जो है Fibonacci series, यानि की Fibonacci series, so मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले यहां में फटा-फट program बना लेता हूँ, okay, so मैं यहां पर program बना लिया है, ठीक है, हमें इने किया क्या है, पहले मैं आपको इसका output दिखा जाता हूँ, now you can see, यहां पर 5 ट्रंस प्रिंट हो रही है, जहां पर 0,1,2,3 आ रहे है, ठीक है, अगर यहां पर value चेंज करता हूँ, यहां में value लेकि 10, इससे क्या होगा, यहां पर 10 values प्रिंट हो जाएगी, ठीक है, so यह काम हो कैसे रहा है, ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपके diagram दिखाना चाहता हूँ, यहां पर diagram देख सकते हो, यहां पर बताया गया है कि अगर यहां में 5 values की Fibonacci series प्रिंट करता हूँ, तो यह प्रिंट कैस जाएगी, लेकिन जो 4T रम होगी हो किसको करने से अग ह norm, हमें इन दुनों को plus करने से मिलती है, ठीक है, तो पहले क्या करेगा वो 0aben को plus करेगा, इसको plus करने से क्या हो 1 , तो अप क्या करना है कि 3 निकाल नियाया, तो 3 का सि irrig stars ? मोर first term को plus करेंगे अब fourth term निकालनी है जब हम third term को second term से plus करेंगे तो ऐसे करके एक काम करते हैं ठीक है तो अब इसको program देख लेते हैं कि यह कैसे किया है यहां मैंने एक function आ लिया यहां मैंने एक argument पास की है क्यों पास की है क्योंकि जितने मुझे terms प्रेंट करनी है वह value यहां पर आती रहे ठीक है उसके बाद अगर n की value 0 हो जो हम यहां पर n की value देंगे अगर वह 0 के equal होगी तो return 0 करेगा अगर वह value 1 के equal होगी तो return 1 करेगा अगर value ज्यादा होगी अगर 2 term होगी है 3 terms होगी तो उनका वागे term print करके देदेगा ठीक है ओके तो उसके बाद क्या करना है main function में में क्या करना है कि अब यहां पर दो वैरिबल नेने है ठीक है तो यहां में ने first message print किया है कि f1he of %d तो यहां पर आगया f1he of %d यहने कि %d किसके वली लेगा n की तो n की वली हमें क्या है 5 तो यहां पर 5 आ गया तो अब 5 values को print करना है ठीक है तो function हमने call कैसे कि है कि जो भी f1he of %d ठीक है इसको यहां पर call किया है यहां पर हम क्या करेंगे कि जो भी i की value होगी इस function के पास एक argument था एन नाम से तो इसकी जो value मिलेगी वो i से मिलते रहेगी क्योंकि i पहले 0 term देगा फिर 1st term देगा ठीक है फिस ऐसे करके values को print करता रहेगा तो print जब करेगा वह कुछ इस तरीके से print करेगा अगर हमें value change करता रहूंगा तो मुझे उस तरीके की values को print करके देता रहेगा यह ठीक है आगी currency तो इसको हम बोलते हैं Fibonacci series यह जो program है वो recurrence से करवाया है यह program important है यह आपके exam में आ सकता है ठीक है students तो आपके chapter में second के जितने प्रोग्राम से मैंने करवा दिया है तो आपके chapter में second के अंदर एक topic बसता है calculation of address one dimensional array of two dimensional array तो हम next बात करेंगे कि हम कैसे array के अ आपके यह program से ही पर complete होते हैं अगर आपको कोई doubter तो आप प्लिस मुझे instagram पर message कर सकते हैं इसका जो link होगा आपको निचे description box में मिल जाएगा या फिर आप मुझे इस video के निचे comment कर सकते हैं so okay students मिलते है next video में तब तक के लिए take care and bye bye